कॉंग्रेस ने देश में अलगावाद बढ़ाने के लिए हिंसा को प्रोत्सान देने के लिए देश को गाली देने वालों को प्रोत्सान देने के लिए भी एक योजना बनाई है जो तिरंगे जंडे को जलाते हैं उसका अपमान करते हैं जो आपकी तरह जयहिंद नहीं लेकिन भारत तेरे टुकड़े होंगे का नारा लगाते हैं जो विदेशी ताकतों के हाथों में खेलते हैं जो हमारी विरासत का अपमान करते हैं जो बाबा साब आमबेड कर जैसे मनीशियों की मुर्तियां तोड़ते हैं ऐसे लोगों से भी कॉंग्रेस को सहानुभूती है जो बारत के समिधान को बारत के कानून के दाइरे को नहीं मानते ऐसे लोगों के खिलाप देश द्रोग का जो कानून देश में हैं उसको खत्प करने का बादा ये कॉंग्रेस पार्टी ने किया है आप मुझे बताइए क्या देश द्रोग करने वालों को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए देश द्रोईयों के लिए कठोर कानून होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए अगर देश द्रोईयों को खिली छुड़ दी जाएगी तो आप लोगों को मुसिबत आएगी कि नहीं आएगी देश में संकट आएगा कि नहीं आएगा इनको क्या हो गया भाईयों साथियों एक तरफ आपका यह चोकिदार देश के वीर सपूत देश को तोड़ने वालों के खिलाप खड़ा हो रहा है देश के भीतर हो या देश के बहार भारत मापर हमला करने वालों के खिलाप आपका यह चोकिदार कठोर कारवाई कर रहा है वहीं दूसरी तरफ विचारों से दिवाल ये हो चुकी कॉंग्रेस सत्ता में वापसी की छटपाटा हट में आज इतनी नीचे गीर चुकी है क्या ये देश में अलगाव की आवाज को मजबूत करने की कोशिश नहीं है कॉंग्रेस का हाथ देश के साथ है या देश द्रोहियों के साथ है इस चुनाओं में देश का नागरी कॉंग्रेस पार्टी के इन बातों का पूरा जबाम मांग करके रहेगा आप सभी मिलकर कॉंग्रेस और महा गठमंदन के नाम पर बाना महा मिलावटी लोग उनकी जमानत जबत कराएंगे कि नहीं कराएंगे उनको पूरी तरह हराएंगे कि नहीं हराएंगे उनको हमेशा के हमेशा के लिए गर बेज देंगे कि नहीं भर देंगे भायो अरुनाचल को बचाने के लिए अरुनाचल को आगे बढ़ाने के लिए प्रेमा खांडू जी के हाथ मजबूत करना जरूरी है बारत की जंता पाटी की सरकार बनाना जरूरी है दिल्ली में भी कमल का एंजीन हो अरुणाचल में भी कमल का एंजीन हो फिर देखिए अरुणाचल की गाड़ी कैसी तेज चलती है भाई आप आश्वस्त रहिए जब तक ये चोकिदार है तब तक देश को तोड़ने के बारे में सोचने वालों को सो बार सोचना पड़ेगा हम एक भारत स्वेश्ट भारत के लिए जीने मरने वाले लोग है यही अरुणाचल के आप सभी साथियों की प्रेणा है यही 130 करोड भारत वाचियों का प्रण है